बच्चों cpnet का एडमिट कार्ड रिलीज हो गया है और इसका एग्जाम 31 जुलाई को है। ये बात तो आपको पता ही होगा जो भी बच्चे इसका फॉर्म भरे होंगे। तो आज मैं बताऊंगा कि आपको एग्जाम देते समय कौन-कौन सी बातें ध्यान रखनी है जिससे आपका एग्जाम बहुत ही बेहतर जाए। यानी कि आज मैं exam Tips के बारे में आपको बताऊंगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं exam Tips. हेलो स्टूडेंट, मैं अनूप राय, मेरे यूट्यूब चैनल Sparkup Classes पर आप सभी लोगों का स्वागत है। cpnet जो कि एक ऐसा एग्जाम है जो कि UPUMS safai द्वारा कंडक्ट कराई जाती है और इसमें बेटा आपका जीएनएम, एएनएम और बी फार्मा का कोर्स होता है। एक बात आप और भी जान लीजिए कि इसके लिए कोई प्राइवेट कॉलेज नहीं होता है। UPUMS एक गवर्नमेंट क्या बोलते हैं कॉलेज है। आपका एडमिशन जब भी होगा तो गवर्नमेंट कॉलेज में होगा। इसकी पूरी डिटेल सुमन मैम ने ऑलरेडी बता दिया है जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो आप ये वाली वीडियो देख के आप इसकी पूरी डिटेल जान सकते हो। वैसे हो सकता है आपको पूरी डिटेल पहले से ही पता हो, लेकिन हो सकता है कुछ नए स्टूडेंट भी देख रहे हो तो वो उसको देख सकते हैं जो कि अगले साल के लिए फॉर्म भर सकते हैं। कि बात समझ में आया कि नहीं आया? तो आप ये वीडियो देख सकते हो। इसका लिंक मैं वीडियो के लास्ट में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए हम बात करने वाले थे कि UPUMS का एडमिट कार्ड रिलीज हो गया है जो कि 31 जुलाई को इसका एग्जाम है। तो 31 जुलाई को एग्जाम है तो बच्चों को कौन सा मैं टिप्स ऐसा दूं जो कि एग्जाम में ध्यान रखें और उसको उस प्रकार से उस टिप्स को फॉलो करते हुए एग्जाम दें और उनका पेपर बहुत ही अच्छा जाए। तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं बता दूं कि ये एग्जाम आपका ऑनलाइन पेपर होता है। अगर आपको ऑनलाइन भी नहीं पता है कि कैसे पेपर देना है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, नहीं पता तो सुमन मैम ने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो ये वाली वीडियो आप देख के आप ऑनलाइन पेपर कैसे देना है आप ये जान सकते हो। इसका भी लिंक मैं वीडियो के लास्ट में और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक, खैर आते हैं हम लोग मेन टॉपिक पे। ठीक है ना बच्चों, मैं आपको टिप्स बताने के पहले एक बार आपको पेपर पैटर्न और marking scheme बताना होगा। तो पेपर पैटर्न में मैं आपको बता दूं कि आप चाहे मैथ्स के स्टूडेंट हो या आप बायो के स्टूडेंट हो या आप कॉमर्स और आर्ट के स्टूडेंट हो, यानी क्लास ट्वेल्थ आप या तो मैथ्स से हो या बायो से हो या आप क्या बोलते हैं आर्ट या कॉमर्स से हो, ये सभी प्रकार के स्टूडेंट इस फॉर्म को भर सकते हैं और भरे भी होंगे। ठीक है ना। बात करें कि सर बायो वाले स्टूडेंट में क्या मैथ आएगा, मैथ वाले स्टूडेंट में क्या बायो आएगा या क्या कॉमर्स आएगा? नहीं बेटा, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप क्लास ट्वेल्थ बायो से हो, यानी कि अगर आप बायो क्या बोलते हैं बायो के स्टूडेंट्स हो, तो आप में तीन सब्जेक्ट आएगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। इसी प्रकार से अगर आप मैथ के हो तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ आएगा। अगर आप कॉमर्स, आर्ट या किसी भी और क्या बोलते हैं सब्जेक्ट से हो तो आपका बेटा हिंदी आएगा, इंग्लिश आएगा और जीके आएगा, यानी कि जनरल नॉलेज आएगा। बात समझ में आया कि नहीं आया? अब बात आए कि सर किसके कितने क्वेश्चन आएंगे और कितने मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं। तो बच्चों अगर मैं किसी भी एक क्या बोलते हैं बात कर लूँ, जैसे बायो के लिए ही बात कर लूँ तो मैथ वाले भी उसी प्रकार से समझ जाएंगे। खैर मैं समझा दूंगा उनको भी, लेकिन पहले बायो की अगर बात कर लूँ तो अगर आप बायो से हो तो आपके फिजिक्स के टोटल तैंतीस क्वेश्चन आएंगे, केमिस्ट्री के आपके 33 क्वेश्चन आएंगे और बायो के आपके 34 क्वेश्चन आएंगे। बात समझ में आया कि नहीं है? तो टोटल कितने क्वेश्चन होंगे? 100 क्वेश्चन। और मैंने एक वीडियो में बताया था कि ये टोटल जो पेपर होता है आपके दो घंटे का पेपर होता है, यानी कि 120 मिनट का पेपर होता है। तो बताओ बच्चों, 100 क्वेश्चन 120 मिनट, यानी कि एक क्वेश्चन पे आपके 1.2 मिनट का समय है, यानी कि एक मिनट से ज़्यादा का समय है। बात करें सर कितने नंबर का होता है, तो एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है, तो टोटल 100 क्वेश्चन है तो 100 नंबर हो गया। ठीक, 100 क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स और आपका वन ट्वेंटी मिनट। खुशी की बात है, जिससे आप मुस्कुरा सकते हैं कि इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। ऐसा नहीं कि आप क्वेश्चन अगर गलत कर दिए तो आपका निगेटिव मार्किंग हो जाएगा। हाँ, तो अभी से मन में ना मत सोचना कि सारा का सारा तुक्का ही मार के चले आए, उसके भी बारे में बताऊंगा मैं। अच्छा, बात करें इसी प्रकार से मैथ का स्टूडेंट अगर आप हो तो एकदम सेम बात है कि फिजिक्स आप में क्या आएगा, फिजिक्स आएगा, केमिस्ट्री आएगा और मैथ आएगा। तो फिजिक्स में आपका 33 क्वेश्चन, केमिस्ट्री में 33 क्वेश्चन और मैथ के 34 क्वेश्चन, यानी कि 100 क्वेश्चन, क्या बोलते हैं, 100 मार्क्स और 120 मिनट का। ठीक, बात करें सर कॉमर्स या आर्ट के हो तो, तो बेटा आपके तीन सब्जेक्ट आएगा, हिंदी, इंग्लिश और जीके, जो कि पहले भी बताया मैं। हिंदी में आपके टोटल 20 क्वेश्चन आएंगे, आपके इंग्लिश में आपके टोटल 20 क्वेश्चन आएंगे और जीके में आपके टोटल 60 क्वेश्चन आएंगे, यानी कि 60 क्वेश्चन आएगा। तो इसमें भी 100 क्वेश्चन हो गया, 100 नंबर का हो गया और 120 मिनट का हो गया। निगेटिव मार्किंग किसी भी आप क्या बोलते हैं, चाहे मैथ से हो, चाहे आप बायो से हो, चाहे आप कॉमर्स या आर्ट से हो, निगेटिव मार्किंग किसी में नहीं है। तो आपको पेपर पैटर्न और marking scheme तो समझ में आ गया होगा। तो पहला टिप्स तो यही है, ठीक है ना, क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं है, बड़ी खुशी की बात है। दूसरी अगर हम बात करें बच्चों, तो आपको अपने स्वयं से आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे मैं बायो वाले स्टूडेंट के लिए ज़्यादातर एग्जांपल बताता हूँ, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे बायो से ही होते हैं। तो अगर मैं बायो वाले स्टूडेंट के लिए बताऊं तो बेटा आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो देना है, तो आपको उन तीनों में से कोई एक सब्जेक्ट तो सबसे ज़्यादा मजबूत होगा जरूर। ऐसा तो है नहीं कि सारे के सारे सब्जेक्ट वीक होंगे, ठीक है ना। तो तीनों में से कोई ना कोई एक सब्जेक्ट आपका सबसे ज़्यादा मजबूत होगा, तो पहले आप उस सब्जेक्ट पर जाए। जैसे मान लीजिए आपका बायो ही है, ठीक है ना, तो बायो जैसे ही है तो आप बायो का क्या बोलते हैं सबसे पहले खोलें और खोलने के बाद जितने भी क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को पढ़ें। जो क्वेश्चन आप कंफर्म हो कि हाँ बिल्कुल ये आता है, तो उस क्वेश्चन को आप करें और करने के बाद तुरंत आप क्या बोलते हैं उसको सेव करके नेक्स्ट पे जाएं। बात समझ आ रहा है कि नहीं? जितने आपको क्वेश्चन आता है, लेकिन कोई क्वेश्चन अगर आपको लेंदी लग रहा है वो क्वेश्चन आप मार्क्स फॉर रिव्यू करके छोड़ दे। अब बच्चे कहेंगे कि मार्क्स फॉर रिव्यू क्या? मार्क्स फॉर रिव्यू का मतलब ये हो गया कि आप मतलब जैसे Online Exam दोगे उसमें एक ऐसा होता है कि मार्क्स फॉर रिव्यू पे अगर आप टच करते हो तो वो क्वेश्चन पे बेटा आप देखोगे पर्पल कलर का पूरा का पूरा घेरा बन जाएगा। इसका मतलब वो क्वेश्चन सेव तो नहीं हुआ, लेकिन वो क्वेश्चन आपने छोड़ा है, जब आप अंतिम में चाहोगे तो उस पर क्या बोलते हैं पूरा का पूरा सेव करके और आप आगे बढ़ सकते हो। अन्यथा अगर आपको लगा कि नहीं मैंने जो टिक लगाया है, ठीक है ना, यानी कि जो पर्पल कलर का टिक बना है, तो आप चाहो तो उसको हटा के कोई दूसरा वाला भी क्या बोलते हैं आप टिक कर सकते हो। इसका मतलब वो क्वेश्चन सेव नहीं होगा, लेकिन आपका लास्ट में आप जब देखोगे तो पर्पल कलर के बने रहेंगे, जिसको आप दोबारा ट्राई करके आप कंफर्म कर सकते हो कि सही है या नहीं सही है। बात समझ में आया कि नहीं आया? अच्छा, तो ठीक है, तो मार्क्स फॉर रिव्यू करके आप आगे बढ़ जाओ। ऐसे इसी प्रकार से बायो का हो गया। बायो में आपने देखा होगा कि जो क्वेश्चन आपको आया है उसको तो आपने सेव कर लिया, जो क्वेश्चन आपको नहीं आया मार्क्स फॉर रिव्यू करके आगे बढ़ा, और जो क्वेश्चन आपको बिल्कुल नहीं आया उसको छोड़ दो, ठीक। अब मान लीजिए बायो के बाद आपको लगता है कि आपका स्ट्रांग केमिस्ट्री है, ठीक है ना, हो सकता है आपका फिजिक्स भी हो लेकिन केमिस्ट्री है, तो केमिस्ट्री में भी आप वही काम करोगे कि जो क्वेश्चन आपको एकदम से आएगा कि हाँ कंफर्म होकर आ रहा है तो उसको सेव करके आगे बढ़ें, जो नहीं आ रहा है वही आप मार्क्स फॉर रिव्यू करके, ठीक है, छोड़ दें उसको, ठीक है ना। इसी प्रकार से फिजिक्स में भी करें। तो टोटल आपके जो तीन पढ़ने पार्ट्स बताए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो में, आपको जो क्वेश्चन कंफर्म आ रहा है उसको सेव करके आगे बढ़ें, जो नहीं आ रहा उसको मार्क्स फॉर रिव्यू करके छोड़ दें। अब बात आया कि एग्जाम के जब एक घंटे बीत जाए करीब, ठीक है ना, तो एक घंटे के बाद आप फिर से उन क्वेश्चन को ट्राई करें जो क्वेश्चन आपने मार्क्स फॉर रिव्यू करके छोड़ा, उस पर पूरी फोकस करें, पूरा कॉन्सेंट्रेशन लगाएं। उसमें से अगर मान लीजिए आपने 20 क्वेश्चन मार्क्स फॉर रिव्यू करके छोड़ा तो उस 20 क्वेश्चन पे आप टाइम दें, दोबारा उसको लगाएं, क्योंकि पहले लेंदी था तो थोड़ा सा दिमाग लगाएं, अपने आप को और कॉन्सेंट्रेट करें और ये सोचें कि यार मतलब क्या बोलते हैं, आज का हमारा जो मेहनत है, प्रेजेंट टाइम का जो मेरा कॉन्सेंट्रेशन है, वही मेरी क्या बोलते हैं जीवन के लिए सबसे बड़ी बात है। तो जब आप ऐसा सोचोगे तो बिल्कुल क्या बोलते हैं आप करोगे। आपको कॉन्सेंट्रेशन रखना है बेटा किसी भी स्थिति में। अगर आपके अंदर एकाग्रता नहीं है तो कितना भी पढ़े हो आप डैमेज हो जाओगे, ठीक है ना। और अगर आपने आपके अंदर कॉन्सेंट्रेशन है तो अगर आपने जो भी पढ़ रखा उसमें अगर आप फोकस करोगे तो आप बेहतर करके आओगे, ठीक है। तो आप एक घंटे के बाद उन क्वेश्चन को जो मार्क्स फॉर रिव्यू यानी जो पर्पल कलर के थे वो सेलेक्ट कर करके फिर से लगाओगे और लगाने के बाद अगर उन 20 क्वेश्चन में मान लो 10 क्वेश्चन आपने लगा दिया तो दसों को आप क्या बोलते हैं, ठीक है ना, टिक करके आप सेव करके आगे बढ़ लो। अब बात आया कि लास्ट में आपके पास आधा घंटा या 20 मिनट का जो भी समय बचेगा उसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपको बिल्कुल नहीं आ रहे होंगे। तो पहले ही बताया कि नेगेटिव मार्किंग है नहीं, स्माइल करो, खुश हो। तो वो सारे के सारे क्वेश्चन आप अपने अनुसार वही अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बोल कुछ भी करके कोई भी टेक्निक लगा के मार के चले आना, लेकिन छोड़ के मत आना। तो आपको बात समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे एग्जाम देना है, ठीक है ना। तीन पार्ट में जो पे जो क्वेश्चन आपको पूरी तरह से आ रहा है पहले वो, जो आपको लग रहा है कि लेंदी है लेकिन लगा लूंगा उसको छोड़ देना है, और जो क्वेश्चन आपको बिल्कुल नहीं आ रहा छोड़ के नहीं आना, लास्ट में तुक्का मार के जरूर आना है। तो बात आपको पूरा समझ में आ गया होगा। इसके अलावा बच्चों अगर आपको ये जानना है कि आप जब एग्जाम देने जाओगे तो आपको क्या लेकर जाना होगा और आपका मतलब ड्रेस कोड के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो आप कमेंट करो आपको क्या लेकर जाना है और ड्रेस कोड के बारे में वीडियो बन जाएगा। इसके अलावा मैंने पहले भी दो वीडियो आपको बताया था कि पूरा इसका डिटेल और Online Exam kaise hota है इसके बारे में आप पूरा देख सकते हो। सुमन मैम ने वीडियो बनाया है, इसका लिंक वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आप कमेंट करो ड्रेस कोड पे और आपको क्या लेके जाना है इस पर भी आपको वीडियो मिल जाएगा। बच्चों मैं कोशिश किया कि आपको पूरा का पूरा चीज़ समझा सकूं, तो मैंने कोशिश किया समझाने के लिए, शायद आपको ये जरूर ये जो स्ट्रेटजी है वो काम आएगा एग्जाम के दौरान, ठीक है। इसके अलावा बच्चों अगर cpnet हो या कोई भी अन्य एग्जाम हो, एम्स हो गया, नीट हो गया, आपका जेई हो गया, कोई भी एग्जाम हो, आप जरूर बेटा अगर आपको डाउट है, समस्या है तो आप बेझिझक कमेंट करो, क्योंकि जब आप कमेंट करते हो तो आपकी रिक्वायरमेंट हमको पता चलती है कि बच्चों को क्या रिक्वायरमेंट है, तो उस पर हम या सुमन मैम दोनों लोग कोशिश करते हैं कि वीडियो बना के आप तक पहुंचा सके। कभी कभी नहीं बन पाता है बच्चों तो माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियोज होता है, बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं, तो एक आध बार अगर नहीं भी बन पाता है तो माफ़ करिएगा। तो ठीक है स्टूडेंट, उम्मीद करता हूँ आपको पूरा वीडियो समझ में आएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।